Hello everyone, welcome back to my channel the Knowledge Lab. आज के इस वीडियो में हम SWIFT के बारे में डिस्कशन करेंगे और समझेंगे कि ये SWIFT कैसे काम करता है। SWIFT को formally Society for World Wide Interbank Financial Telecommunication के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा ये दुनिया भर के बैंक्स और अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए एक ट्रस्टेड यानी कि एक विश्वसनीय messaging system है। SWIFT खुद खुद किसी पैसे या फंड का सेटलमेंट नहीं करता, बल्कि स्पेसिफिक फंड्स कैसे देना और रिसीव करना है इसके लिए इंस्ट्रक्शन मैसेजेस प्रदान करता है। इसके बाद अगर इसकी कंट्रोलिंग की बात करें तो इसको जी टेन कंट्रीज़ के central banks, European central bank और नेशनल बैंक ऑफ बेल्जियम द्वारा कंट्रोल किया जाता है। इसकी अगर इस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो इसकी स्थापना 1973 में बेल्जियम में हुई थी। कहाँ हुई थी? बेल्जियम में। अब बात करते हैं, एक यहाँ टर्म आया था जी टेन कंट्रीज़। तो इस जी टेन कंट्रीज़ में कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं? देखिए, सबसे पहले तो जो जी टेन कंट्रीज़ यानी कि ग्रुप ऑफ टेन है, ये अलेवन इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ जिनके नाम है Belgium, Canada, France, Germany, Italy, Japan, Netherland, Sweden, Switzerland, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स। ये आपके, हाँ, ये कंट्रीज़ हैं आपके जी टेन। ये कंट्रीज़ इकोनॉमिक, मॉनेटरी और फाइनेंशियल मैटर्स पर एक दूसरे से कंसल्ट और कोऑपरेट करते हैं। ठीक है, अब SWIFT से पहले इंटरनेशनल फंड ट्रांसफ़र के लिए मैसेज कंफर्मेशन का एकमात्र जो रिलायबल मीडियम था वो था आपका टेलेक्स। क्या नाम था उसका? टेलेक्स। ठीक है, ये SWIFT से पहले इसका यूज़ किया जाता था फॉर इंटरनेशनल फंड ट्रांसफ़र। लेकिन लो स्पीड, सिक्योरिटी कंसर्न्स और फ्री मैसेज फॉर्मेट जैसे कई इश्यूज़ के कारण इसे बंद कर दिया गया था। ये इसके डिसएडवांटेजेस थे। इसके अलावा 200 कंट्रीज़ में लगभग 11,000 मेंबर बैंक्स SWIFT का यूज़ करते हैं। 1973 से शुरू होने के बाद से ही SWIFT ग्लोबल ट्रेड के फ्लो का एकमात्र अभिन्न अंग बन गया है। इंडिया की बात करें तो इंडिया का फाइनेंशियल सिस्टम भी SWIFT को एक्सेस कर सकता है। वहीं वो देश जो SWIFT को एक्सेस नहीं कर सकते हैं उनके नाम हैं आपके ईरान, नॉर्थ कोरिया और हाल ही में रशिया को भी SWIFT से बाहर कर दिया गया है यूक्रेन पे अटैक की वजह से। ठीक है, तो ये लेटेस्ट नाम जो है SWIFT से जो बाहर किया गया है वो है आपका रशिया। इसके बाद अब बात करते हैं कि SWIFT वर्क कैसे करता है, इसको समझते हैं। देखिए, SWIFT messaging system का एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट SWIFT कोड होता है। सिस्टम, सिस्टम में पार्ट लेने वाले प्रत्येक बैंक को यह कोड दिया जाता है जो उस बैंक की पहचान कराता है। जैसे कि हम बात करें जिस बैंक, जिस देश में वह है, जहां वो बैंक में लोकेटेड है और ऑप्शनल के रूप में किस ब्रांच में लोकेटेड है।
अब यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है U N C R I T C R I T M M, यानी देखिए इसमें आठ कैरेक्टर्स का स्विफ्ट कोड है। इसके अगर पहले चार कैरेक्टर्स की बात करें तो ये आपका यू एन सी आर ये आपका रिप्रेजेंट करता है यूनिक्रेडिट बैंक का, ठीक है। फिर नेक्स्ट टू कैरेक्टर्स क्या रिप्रेजेंट करते हैं, I T represent करता है कंट्री का, कंट्री मतलब इटली कंट्री I T. फिर नेक्स्ट टू जो कैरेक्टर्स हैं, जो एम एम है, वो आपका लोकेशन या सिटी कोड रिप्रेजेंट करता है। पहले चार क्या करते हैं, इंस्टीट्यूट कोड रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट टू पहले चार इंस्टीट्यूट कोड, फिर नेक्स्ट टू कंट्री कोड, उसके बाद नेक्स्ट टू लोकेशन या सिटी कोड रिप्रेजेंट करते हैं। इसके अलावा जो लास्ट थ्री कैरेक्टर्स होते हैं वो ऑप्शनल होते हैं। क्या होता है देखिए, लास्ट के तीन कैरेक्टर्स जो कि ऑप्शनल होते हैं, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन उसका यूज़ अलग-अलग ब्रांचेस को कोड असाइन करने के लिए करता है, ठीक है। इसके अलावा जब कोई बैंक स्विफ्ट का मेंबर बन जाता है तो उसके इंस्ट्रक्शन मैसेजेस तुरंत सिक्योर हो जाते हैं, इसलिए ट्रांजैक्शन जल्दी हो जाती है। सो, ये बात थी स्विफ्ट की। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो then please do like and subscribe to my channel. Thank you for watching. Have a good day.